हम बात कर रहे हैं IOC की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में हमको दो परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। हम लगातार डिस्कस करते आ रहे थे इससे पहले 180 तक के टारगेट को, और कहा गया था कि 180 के लेवल को स्टॉक ब्रेकआउट करके सस्टेन होता है तो बड़ी तेज़ी दिखा सकता है। हम देख सकते हैं गिरावट के बाद स्टॉक बाउंस बैक हुआ, 180 तक के टारगेट दिखाए, लेकिन स्टॉक ऊपर की ओर सस्टेन नहीं आया हो पाया। अगेन हमको बड़ा सेलिंग IOC में देखने के लिए मिला है। 180 से जब रिजेक्शन लिया है तो अगेन बड़ा सेलिंग IOC ने बताया है। लेकिन एक बात नोटिस करना दोस्तों कि जब इतना बड़ा सेल ऑफ आया, यहाँ सेलिंग आई है, तो स्टॉक ने इस सेलिंग के साथ सपोर्ट कहाँ लिया है? 168 पर। यानी इससे पहले जहाँ स्टॉक ने सपोर्ट लेकर 180 तक के टारगेट दिखाए, क्या इस सपोर्ट लेवल को स्टॉक ने नीचे की ओर ब्रेकडाउन किया है? तो इसका आंसर है नो, स्टॉक ने ब्रेकडाउन नहीं किया। अगेन उसी सपोर्ट से हमको स्टॉक में बाइंग देखने के लिए मिल रही है। लेकिन इस बाइंग के साथ स्टॉक रिजेक्शन कहाँ ले रहा है? इससे पहले स्टॉक जहाँ रिजेक्शन लेकर लेकर जहाँ से रिजेक्शन लेकर हमको 168 तक का फॉल दिखाया था, यानी वो लेवल है 174, 175 का लेवल है, रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, तगड़े रेजिस्टेंस का। हम देख सकते हैं अगेन इसी लेवल से स्टॉक ने सेलिंग देखने के लिए मिली है, स्टॉक सेलिंग बता रहा है, लेकिन अब तक बड़ा सेलिंग प्रेशर यहाँ देखने के लिए नहीं मिल रहा है इस वक्त हमको। और हमने इससे पहले डिस्कस किया हुआ है कि स्टॉक को 180 के लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए 170 के ऊपर सस्टेन होना इम्पोर्टेंट है। स्टॉक सस्टेन हो हुआ है, बाउंस बैक किया था, लेकिन 180 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं किया। तो अब हमको इंतज़ार करना है। अब स्टॉक को इस लेवल को यानी 174, 175 के लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन होना पड़ेगा। अगर इसको ब्रेकआउट करके 3-4 दिन स्टॉक इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो गया तो फिर क्लियर कट सिग्नल रहेगा 180 के ब्रेकआउट का। अगर इस वक्त गिरावट आती है तो इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा 172 का लेवल, और जब तक स्टॉक इस लो के ऊपर यानी 168 के ऊपर है, अपसाइड के चांस बने हुए। अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन कर गया तो अगेन 160 तक का फॉल फिर हमको IOC दिखा सकता है। अगर बात करें टारगेट की तो यहाँ से अब इमीडिएट टारगेट बनेगा 180 का लेवल, जहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन दिखाया है। इसके आसपास फ्रेश बाइंग थोड़ा अवॉइड करना है, लेकिन इस बाउंस बैक के साथ स्टॉक अब 80, 180 के लेवल को ब्रेकआउट करता नजर आ सकता है। अगर 180 के लेवल को ब्रेकआउट करके स्टॉक सस्टेन हो जाता है 2-3 दिन, फिर क्लियर कट हमको यहाँ से बड़े तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। फिर हमको 190 से लेके 194 और 200 तक के भी लेवल शॉर्ट टर्म में IOC दिखा सकता है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो। वीडियो जो एजुकेशन पर्पस के लिए, कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।